Good morning everyone, welcome to physical shine pefi classes. Friends, जैसा कि आप लोगों का tgt का result जो है जारी हो चुका है, होपफुली आप सभी लोगों ने अपने अपने रैंक को देख चुके होंगे और बहुत सारे कमेंट्स जो मिले हैं मुझे, उन कमेंट्स का मैं आज आप लोगों को रिप्लाई करूंगा छोटे से वीडियो के माध्यम से। जैसा कि मिसलेनियस टीचर्स का result कब आएगा, लाइब्रेरियन का result कब आएगा, आर्ट में इतनी वैकेंसी है, मेरा इस इस कैटेगरी में इतना रैंक है तो मेरे होने के क्या चांसेस हैं, यूआर में मान लीजिए ओबीसी का कोई बंदा फॉल करता है रैंक है तो उसको यूआर में काउंट होगा या ओबीसी में, ये सब सारी डाउट्स मैं आज आप लोगों के इस छोटे से वीडियो के माध्यम से क्लियर करूंगा। तो फ्रेंड्स, जो मेरा लास्ट वीडियो था वो हिंदी का कट ऑफ के ऊपर था, जिसमें मैंने बहुत ही शॉर्टकट में समझाया था आप लोगों को। बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स जो हैं वह सेटिस्फाइड नहीं है कि पिछला जो इंग्लिश का जो मैंने एलाबोरेट किया था बहुत अच्छे तरीके से कि यूआर में कितनी रैंक है तो कितने लोगों का SELECTION होने के चांसेस हैं, ओबीसी में कितने SELECTION होने के चांसेस हैं, एससी कैटेगरी यानी एसटी एंड ओएचपीएच। हालांकि हिंदी का मैं समझाता ज़रूर आपको फ्रेंड्स, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो चुका था इसलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा शॉर्टकट में ही समझा दिया था। बट आप लोग होप को मत हारिए, आज मैं आप लोगों के कमेंट्स को सबको पढ़ूंगा और आप लोगों के कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा, ठीक है। तो जो पहला कमेंट है यह है प्रदीप रावत प्रदीप का। इनका कमेंट है, sir hello sir, waiting waiting को कैसे काउंट करें, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, पहला जो कमेंट है, वेटिंग को कैसे काउंट करें, जैसे SST में एक सौ छिहत्तर सीट्स है और यूआर की तिहत्तर है, तो तिहत्तर के बाद काउंट करना है या एक सौ छिहत्तर पोस्ट के बाद, मान लो किसी की रैंक की जनरल में दो सौ बीस है तो कैसे काउंट किया जाएगा, नहीं करने पर तो नंबर बढ़े पड़ेगा, सीट्स यूआर की तिहत्तर है, टोटल पोस्ट एक सौ छिहत्तर। देखिए फ्रेंड्स, जो यूआर की अगर आप बात कर रहे हैं कि SST में, SST में जो यूआर कैटेगरी की जो सीट्स है तिहत्तर है, ठीक है। तो जो फर्स्ट से लेकर सेवेंटी थर्ड रैंक तक जितने भी कैटेगरी के लोग आ जाएंगे, they will comes under UR category, ठीक है। यह बहुत बहुत ही अच्छा DOUBT है और इसको DOUBT को CLEAR कर लीजिए कि जितने भी फर्स्ट रैंक से लेकर सेवेंटी थ्री रैंक तक जितने भी कैंडिडेट हैं वह सारे कैंडिडेट जो हैं यूआर कैटेगरी में ही फॉल करेंगे। इसके बाद जो कैटेगरी होगी वह होगी ओबीसी कैटेगरी की आप काउंट कर लीजिएगा तिहत्तर के बाद जितने भी ओबीसी कैंडिडेट हैं, ठीक है, जितने रैंक, जितनी सीटें हैं, जितने रैंक तक होंगे OBC, they will comes under OBC category, ठीक है। और इसके बाद जो है एससी कैटेगरी के 73 के बाद सारे कैटेगरी है, ठीक है, चाहे ओबीसी हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओएच हो, चाहे पीएच हो, ठीक है। तो देखिए जो वेटिंग क्राइटेरिया होगा, वेटिंग क्राइटेरिया की मैं बात करूं तो जैसा कि 73 जो है यूआर कैटेगरी की रैंकिंग है, इसके भरने के बाद ओबीसी का भरेगा, फिर उसके बाद एससी एसटी इस तरीके से भरता चला जाएगा, ईडब्ल्यूएस का भरेगा। तो 73 के बाद जितने भी कैंडिडेट्स हैं अप टू 20 रैंक तक मैं बता रहा हूं आपको, फिर से मैं आपको एक बार रिवाइंड करा रहा हूं कि यूआर कैटेगरी में जिसका भी रैंक 100 तक है, समझ लो है 100 तक, मैं 100 तक बता रहा हूं, I am very sure they will clear and they will comes in final merit list after waiting list, ठीक है। तो जितने भी हंड्रेड हंड्रेड रैंक तक है एसएसटी में, ठीक है फ्रेंड्स, एक बार फिर से सुन लीजिए कि जितने भी हमारे फ्रेंड्स यूआर कैटेगरी में हंड्रेड रैंक तक हैं, ठीक है, हंड्रेड रैंक तक हैं, वो अपने होप को मत हारिए, आप लोगों का SELECTION होने के पूरे चांसेस हैं। दो वेटिंग लिस्ट निकलेगा इसमें, ठीक है, दो वेटिंग लिस्ट निकलेगा और वैकेंसी जो है हो सकती है अभी रीअसेस्ड होगी। मिसलेनियस टीचर्स का तो मैंने, मैं बाद में बताऊंगा कि कितना वैकेंसी बढ़ेगा, बट आप लोगों का मैं बता रहा हूँ tgt का कि अभी रीअसेस्ड होगी वैकेंसी और बढ़ के ही आप लोगों का SELECTION होगा। तो सौ जो मान के चलिए कि जितने भी रैंकर हैं हंड्रेड रैंक तक, उन सभी का SELECTION जो है मान के चलिए, ठीक है। ये है एसएसटी का। नेक्स्ट चलते हैं कमेंट्स के लिए। लो इनके कमेंट्स को मैं लाइक कर देता हूँ। आप लोग से भी रिक्वेस्ट है कि आपको यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिए। लाइक करने से और देखने से मुझे थोड़ा सा अंदर से सेल्फ मोटिवेट होता हूँ कि आप लोगों को इसी तरीके से आप लोगों का मोराल जो है बूस्टअप कर सकूँ। तो ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। प्लीज़ लिंक प्रोवाइड कीजिए सर। देखिए लिंक तो मैंने पहले ही दे रखा था इसका, और नहीं भी है रुपिंदर जी तो मैं आपको फिर से लिंक दे दूंगा आपके पर्सनल कमेंट में, ठीक है। वैशाली सिंह का कमेंट है, sir in English TGT my rank is sixty seven, okay, in OBC category and two hundred eighty five in general, is there any chance? देखिए इंग्लिश का पहले मैं बता दूंगा, आपका रैंक जो है ओबीसी कैटेगरी में सिक्सटी सेवन है, two hundred eighty five general rank है, तो जनरल यूआर कैटेगरी में तो आप आएंगे नहीं। बात करें यदि आपका ओबीसी कैटेगरी में सिक्सटी सेवन रैंक है ना, तो मैं बताता हूँ आपका क्या चांसेस है, प्रोबेबिलिटी। अगर हम बात करें वैकेंसीज़ की, तो वैकेंसीज देखिए यहाँ पे आई हुई थी tgt की इंग्लिश की और यूआर कैटेगरी ओबीसी कैटेगरी में 85 है वैकेंसी। तो आप क्यों टेंशन ले रही हैं? यहाँ पर देखिए इंग्लिश कैटेगरी में 85 वैकेंसीज है और इंग्लिश में तो आपके तो होने के पूरे चांस है, ठीक है। तो आप 100% SELECTION है आपका, 67 रैंक है ओबीसी में। तो अभी से बिग कांग्रेचुलेशन वैशाली सिंह कि आप जो है फाइनली सेलेक्ट हैं। नेक्स्ट चलते हैं कमेंट्स के ऊपर। अमरपाल सरोज सर हमारी रैंक 74 है हिंदी में एससी कैटेगरी में, होने के चांस है क्या, प्लीज़ बताइए। देखिए हिंदी कैटेगरी में एससी एससी में रैंकिंग आपकी 74 है, तो अगर हम देखें इधर हिंदी की, तो हिंदी में एससी की रैंक अगर आपका 74 है तो यहाँ पर जो है देख सकते हैं आप कि आपका जो आ, हिंदी में एससी का जो क्राइटेरिया है 54 है, तो चांसेस हैं आपके, ठीक है। तो आप होप को मत हारिए, आपके चांसेस हैं, 74 हैं तो आपके चांसेस हैं। वेटिंग में फर्स्ट लिस्ट में जाएंगे ज़रूर आप, लेकिन आपका क्लियर होने के पूरे चांसेस अमरपाल सरोज जी, ठीक है। समझ में आया आपको? आपका हंड्रेड परसेंट SELECTION है अमरपाल सरोज जी। नेक्स्ट है kindly make the video regarding English TGT. English TGT का आ, स्वामी मैंने वीडियो पहला ही वीडियो बनाया था कि कितना कट ऑफ जाएगा कैटेगरी वाइज, सबसे ज़्यादा एलाबोरेशन मैंने इंग्लिश सब्जेक्ट में ही किया है। तो so please if you have not seen my previous video then kindly watch this, it will be very helpful for you if you are following in English TGT teachers. Okay, next है Swami, is there any possibilities of increasing the post after CML? क्या होता है मुझे भी नहीं पता, ठीक है, बट आपका अपना एब्रीविएशन है तो इसको मैं ज़्यादा समझ नहीं पा रहा हूँ, बट इंक्रीज होने के चांसेस हैं आपकी वैकेंसीज जो हैं tgt की, कुछ ना कुछ वैकेंसी ज़रूर एक बार रीअसेस्ट होंगी, ठीक है। नेक्स्ट है सर मैं हिंदी सब्जेक्ट से एससीटी कैटेगरी में थर्टी सिक्स रैंक है, तो मेरा होने के चांस है टोटल, बिल्कुल होने के चांस है, आप don't worry, आपके चांस है। आशा मीना चांस है, फुल चांस है आपके। नेक्स्ट है यही सेम है, ठीक है, मैंने बता दिया ऑलरेडी मीना जी, आपका होने के चांसेस हैं पूरे। सुनीता सुनीता सर मेरी हिंदी सब्जेक्ट में एससी कैटेगरी में फोर्टी सिक्स रैंक है, क्या चांसेस हैं? देखिए आपका जो आ, मैंने पहले भी बताया था फिफ्टी फोर सीट है एससी कैटेगरी में, सुनीता जी आपका हंड्रेड परसेंट चांस है, और वैसे भी आप आ, फीमेल कैटेगरी में है तो आपका चांसेस और ज़्यादा है, और फोर्टी सिक्स रैंक है तो आपका तो डेफिनेटली क्लियर ही है क्योंकि फिफ्टी फोर सीट है एससी कैटेगरी में, ठीक है, तो आपके हंड्रेड परसेंट चांस है। नेक्स्ट इनके रिप्लाई देखिए, यहाँ पर अरविंद प्रसाद जी ने पहले ही रिप्लाई आप लोग आपको मोटिवेट कर चुके हैं कि नहीं फिफ्टी फोर सीट है, आपका आपका कंफर्म हो गया, ठीक है, तो अभी से मिठाई बांट सकती हैं आप। अगर किसी पीएच कैटेगरी का रैंक जनरल की सीट से अच्छा है तो क्या वह जनरल में काउंट होगा या पीएच की अलग कैटेगरी में काउंट होगा? देखिए फ्रेंड्स, श्रीदत्त ने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है कि पीएच कैटेगरी में यदि उनका जनरल कैटेगरी से अच्छा नंबर है then he will be considered as unreserved category, ठीक है, वो यूआर कैटेगरी में ही आएंगे और पीएच की वैकेंसी जो है स्टैंड स्टिल बची रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनरल में काउंट होगा। देखिए संदीप अत्री ने आपका पूरा बता दिया। श्रीदत्त सिक्स्थ रैंक है और सिक्स ही सीट्स है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन, तब तो आप बहुत लकी हैं कि आप लास्ट रैंकिंग में सेलेक्ट हो रहे हैं, ठीक है Shridatt ji. Sandeep Atri thank you, okay. Seats किस में है, मोर रिप्लाईज। मेरा आर्ट में फोर्टी सिक्स जनरल है, क्या चांस है? हंड्रेड परसेंट आपके चांस है, फोर्टी सिक्स रैंक है जनरल में। और आर्ट्स की जो वैकेंसीज़ हैं, आर्ट्स की वैकेंसीज़ की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं आर्ट्स की जो वैकेंसी है सिक्सटी वन है, तो रैंकिंग आपकी सही है, बढ़िया है, इंटरव्यू अच्छा हो गया होगा तो आपका हो जाएगा, पूरे चांसेस हैं, ठीक है सर। इंग्लिश में ओबीसी और जनरल की सीट्स कितनी है? देखिए यहाँ पर आपके रिप्लाई हैं एक सौ बीस जनरल के हैं और पचासी जो है ओबीसी के हैं। मोहित कुमार जी ने रिप्लाई कर दिया है। तो यहाँ पर है सर मेरी ओबीसी कैटेगरी में फिफ्टी एट रैंक है, तो आपका हंड्रेड परसेंट SELECTION है सुनैना साहू, ठीक है। नेक्स्ट है सुनीता साहू मैम, आपका रैंक देखते ही ओबीसी में हो जाएगा, ओके ठीक है। सर इंग्लिश का एनालिसिस कीजिए प्लीज़। देखिए सुनैना साहू, मैंने पहले ही जो वीडियो बनाया था इंग्लिश का सबसे ज़्यादा मैं डीपली एलाबोरेट किया हूँ, कैटेगरी वाइज किया हूँ। यदि आप मेरे वीडियो को नहीं देखें तो प्लीज़ वीडियो को देखिए और समझिए, फिर आप लोग कमेंट करिए तो अच्छा लगेगा। आप लोग पूरे वीडियो नहीं देखते हैं, हो सकता है आपका आप आपने बेल आइकन नहीं प्रेस किया होगा इसलिए आपको नोटिफिकेशन नहीं मिला होगा। यदि बेल आइकन प्रेस कर देंगे तो आपके मेरे सारे अपडेट्स जो है मिलते रहेंगे और सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, ठीक है। और वीडियो पसंद आ जाता है तो इस तरीके से लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है, thank you. Next है सर, किसी कैंडिडेट्स का रैंक टू है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से है तो क्या वह जनरल की सीट लाएगा या अपनी कैटेगरी? देखिए अगर टू रैंकिंग है तो वो यूआर कैटेगरी में आएगा और अपनी वैकेंसी जो है, चाहे वो ओबीसी हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, चाहे एससी एसटी हो, अपनी वैकेंसीज को प्रिजर्व कर दिया फॉर अदर, मतलब अदर पीपल के लिए, ठीक है। वो अपने जो दूसरे कैटेगरी, दूसरे बंदे जो हैं उनकी कैटेगरी में उनको लिए छोड़ दिया और आपकी यूआर कैटेगरी की वैकेंसी जो है वो ग्रैब कर लिया निरंकार दास जी, ठीक है। सीमा जी का है सर हिंदी में एससी की कहाँ तक वेटिंग आ सकती है? देखिए एससी की वेटिंग जो है, पहले तो मैं बता दूं कि हिंदी का जो आ, जो वैकेंसीज़ है, हिंदी की जो वैकेंसीज़ है वह है एससी की वैकेंसी 54 है, ठीक है। 54 इट मीन्स 64 तक तो कंफर्म समझ लीजिए कि होने के चांसेस हैं दो वेटिंग लिस्ट तक, ठीक है। 64 तक चांसेस हैं। वैसे आ, हो सकता है कि यह जो है 66 67 तक भी पहुंच सकता है, बट 64 तक के चांसेस मैं आपको बता सकता हूं। नेक्स्ट चलते हैं कमेंट्स के ऊपर। सर म्यूजिक में मेरा 187 रैंक है, जनरल में इंटरव्यू ऑसम हुआ है, क्या चांसेस? देखिए इंटरव्यू आपका अच्छा हुआ, बढ़िया हुआ है, then you are going to be select very well. और इंटरव्यू थोड़ा सा भी अगर ख़राब गया है मिसलेनियस टीचर्स में तो आपके चांसेस थोड़े से कम बनते हैं, बट चांसेस अभी भी हैं क्योंकि 187 रैंक है तो अच्छे अच्छे ही नंबर मिले होंगे, आप अच्छा ही किए होंगे। बट मैं मिसलेनियस की कैटेगरी टीचर्स के बारे में बता रहा हूँ, जो आप लोगों का जो रिटर्न मार्क्स है friends, written marks is not going to fall anywhere, is not going to stand anywhere, because जो आपका जो सीबीटी मार्क्स है फर्स्ट रैंकिंग से लेके लास्ट रैंकिंग तक, मतलब 500 लड़कों का यदि SELECTION हुआ है और फर्स्ट रैंकिंग से 500 लड़कों का अगर SELECTION हुआ है तो वह जो है 25 नंबर के हेर फेर में ही है, इससे ज़्यादा नहीं है। जैसे इंग्लिश में मैंने देखा कि एक लड़की है जिनका जिनका जो मार्क्स है वन हंड्रेड ट्वेंटी ट्वेंटी या एटीन तक नंबर है उनका, ठीक है। और जो ला जो SELECTION हुआ है 135 में, 118 नंबर है 135 में, और जो SELECTION हुआ है जिनका मार्क्स है 95 92 तक है, मतलब एक तरीके से समझ लीजिए 26 नंबर तक जितने गैप हैं उनके लड़कों का SELECTION अच्छे से हुआ है, ठीक है। यूआर कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ। तो इसलिए जो है मिसलेनियस टीचर्स के जो result आएंगे देखिएगा बहुत अनएक्सपेक्टेड result आएंगे कि जो सोच रहे हैं कि मेरे रिटर्न में मार्क्स, सीबीटी में मार्क्स बहुत अच्छे हैं तो वह सीना फुला के नहीं रहें, बिकॉज जितने जिनके इंटरव्यू अच्छे गए हैं वह जो है वो सबसे ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। और जिनके इंटरव्यू थोड़े भी ख़राब गए हैं, भले ही सीबीटी रैंकिंग में अच्छे नंबर हैं, तो वो नीचे आने के पूरे चांसेस हैं। तो इसलिए मत सोचिए आपकी 187 रैंक है और इंटरव्यू भी बहुत अच्छा ऑसम गया है तो ऑसम ही result आएगा आपका। यदि डाउन गया है तो ऑसम से डाउनग्रेडेड हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से पवित्र पवित्रा शुक्ला, बट आपके चांसेस हैं अगर इंटरव्यू अच्छा गया है तो, मैं आपको डिमोरलाइज नहीं कर रहा हूँ, आपके चांसेस पूरे हैं 187 रैंक पे तो पूरे चांसेस हैं, बनते हैं। सर मेरा ओबीसी सोशल स्टडीज़ में 138 रैंक है, क्या हो सकता है? देखिए फ्रेंड्स वीडियो बहुत लंबा होता जा रहा है, मैं थोड़ा सा समअप करूंगा बहुत जल्दी। सर मेरा ओबीसी एस टी, देखिए सोशल स्टडीज़ का तो मैंने ऊपर बता दिया है, शायद आप देखे होंगे वीडियो तो आपको समझ में आ गया होगा कि क्या चांसेस हैं ओबीसी कैटेगरी में, ठीक है।
नेक्स्ट है फाइनल लिस्ट कब तक आएगी? देखिए फाइनल लिस्ट जुलाई तक आपकी आ जाएगी और ज्वाइनिंग भी जो प्रोसेस है जुलाई से स्टार्ट हो जाएगी आप लोगों की, इसलिए अभी से बैग एंड बैगेज स्टार्ट करके पैक करना स्टार्ट कर दीजिए कि क्या क्या ले जाना है वहाँ पर आप लोगों को। TGT miscellaneous PT pet male का interview candidates present and absent list दीजिएगा सर। देखिए मैंने पहले वीडियो बनाया था कि कितने कैंडिडेट्स जो हैं, देखिए जो बना बुलाया गया था 597 कैंडिडेट्स को लगभग, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा एक्यूरेट डेटा नहीं रख पा रहा हूँ, बट मुझे मुझे याद है कि pet male में 597 कैंडिडेट्स को बुलाया गया था। 597 कैंडिडेट्स को बुलाया गया था, ज़्यादा से ज़्यादा गए हुए थे 420 समथिंग कैंडिडेट जो हैं इंटरव्यू में अपीयर हुए थे। 420 का result आएगा और एबसेंटी मैंने बता दिया कि सौ सौ डेढ़ सौ के करीब एबसेंटी थी वहाँ पे, ठीक है। आनंद सिन्हा जी, सर जी मिसलेनियस पोस्ट में कैटेगरी की वैकेंसी बढ़ेगी? बिल्कुल, yes, good question Vijay Ratan. आप लोगों की मिसलेनियस टीचर्स की कैटेगरी का जो result है कैटेगरी वाइज बढ़ेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं एक पर्टिकुलर कैटेगरी में बढ़ेगा, कैटेगरी वाइज बढ़ेगा। और definitely I am very sure कि आप लोगों का result जो है ज़रूर बढ़ेगा, चाहे वो आर्ट्स हो, चाहे वो pet male हो, फीमेल हो या फिर लाइब्रेरियन हो। इसका तो मैं पूरी गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप लोगों की वैकेंसी जो बढ़ेगी। tgt की चांसेस थोड़ा हैं, लेकिन नहीं भी हैं, ऐसा भी नहीं है, बट चांसेस उनके हैं, इसमें प्रोबेबिलिटी है कि बढ़ेगी tgt में, बट मिसलेनियस कैटेगरी टीचर्स की जो result है और वैकेंसीज जो है, वैकेंसीज तो बढ़ेगी, result जो है बहुत जल्दी देखने को आपको मिलेगा with in a week और जुलाई फर्स्ट वीक, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, सर you are category में जाने का क्या बेनिफिट है, स्टेशन किस बेस पर मिलता है? ये क्या क्वेश्चन है? स्टेशन, स्टेशन मीन्स आपको पोस्टिंग। देखिए पोस्टिंग जो मिलेगी आपको कैटेगरी वाइज ही मिलेगी, category wise in the sense rank wise मिलेगा। अब आपका स्टेशन का क्या मतलब है मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। सर जो इंटरव्यू फेस किए हैं वो एलिजिबल हैं होंगे ना? क्या कह रहे हो? Physical education by Anand sir. Anand sir आपका क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आया है। इंटरव्यू तो जो फेस किए हैं वो तो एलिजिबल होंगे ही। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इंटरव्यू जो फेस किए हैं वो तो एलिजिबल हैं ही, उनका रैंक तो आएगा, लेकिन अब SELECTION के कितने चांसेस हैं उसके लिए एलिजिबिलिटी पूछ रहे हैं या फिर आप कह रहे हैं कि एग्ज़ाम में एलिजिबल है कि नहीं, कुछ क्वेश्चन समझ में नहीं आया। पीईटी के कट ऑफ क्या रह सकती है? देखिए पीईटी का कट ऑफ मैंने बहुत पहले बनाया था वीडियो, और आप देख सकते हैं जाकर प्रीवियस प्लेलिस्ट में, ठीक है। नेक्स्ट, बहुत अच्छा लगा sir, thank you Manoj Pal ji, आप लोग ऐसे मोटिवेट करते रहिए तो मुझे भी अच्छा लगेगा वीडियो बनाकर, और आप लोगों का थोड़ा सा ब्लेसिंग और शुभकामनाएं लेकर मुझे भी अच्छा लगता है। Very informative video sir, thank you so much. Let's learn physical education, very nice, thank you sir. Sir OBC में 306 सी सेट सेट में एनी चांस?
सौर्य यादव, अच्छा आपका रैंक यदि 306 है ओबीसी में, थोड़े चांसेस कम लग रहे हैं सौर्य यादव। और यदि आपका सही मैं पढ़ पा रहा हूँ कि ओबीसी में रैंक 306 है या क्या है, तो आपके चांस थोड़े से कम लगते हैं, बट डिसअपॉइंटिंग है। आप जो है kvs की वैकेंसी dsssb में भी आप देख सकते हैं। भाई हो गई थी एड ओ वाली वैकेंसीज, क्या कह रहे हो नहीं समझ में आ रहा। अगर किसी वेटिंग लिस्ट आती है तो tgt साइंस की ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में कितने और कैंडिडेट्स को बुलाने के चांसेस हैं? Total seats 160 65, please do reply. देखिए जय कुमारी जी, जो बढ़ेगी वैकेंसीज वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 3 4 5 इतने ही ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगी। टोटल जो वैकेंसीज जो बढ़ने के चांसेस हैं एक सब्जेक्ट्स में, सुन लीजिए, एक सब्जेक्ट्स में जो बैठने बढ़ने के जो चांसेस हैं वैकेंसीज, वह 15 से 20 वैकेंसी जो है बढ़ने के चांसेस हैं। और उसी हिसाब से जो है सेग्रीगेट होगा। पंद्रह, पंद्रह वैकेंसीज हैं तो दो जो है वैकेंसी जो है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में मिलेंगी। और इसी तरीके से आप जो है बाकी कैटेगरी का देख सकते हैं। आपका क्या रैंक है? अच्छा, उनसे पूछ रहे हैं आप। सर बताइए tgt मैथ्स में ओबीसी की कितनी सीट्स है और क्या अगर किसी का 74 रैंक है तो ओबीसी में पक्का 100% चांसेस के SELECTION है? बिल्कुल चांसेस के SELECTION है। Sir miscellaneous PET ST category में कितने सीट्स इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी? पूरे सीट्स जो हैं, देखिए मुझे तो ये लग रहा है एसटी कैटेगरी में जितने कैंडिडेट्स हैं सबका SELECTION हो जाएगा। मैं, मुझे तो इतना होपफुल हूँ मैं। एसटी कैटेगरी लेने के बाद भी और सीट चाहिए अभी नहीं। ये देखिए सरकास्टिक रिमार्क्स मत दीजिए Nitin Pandey ji, it's very painful for those people those who are comes under S T and S T category. यह हमारे स्वभाव में नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये गलत है। और आप सपोर्ट कर रहे हैं Chandrapal Singh Yadav ji, it's very wrong. आप जाएंगे nvs में जॉब करने जाएंगे, वहाँ पर जो है मैक्सिमम कैंडिडेट जो हैं अदर कैटेगरी के रहेंगे, तो क्या आप उनको पढ़ाना भूल जाएंगे या फिर उनको डिमोरलाइज करेंगे कि आप S C S T category के हैं? This is this nonsense things I I I not like to accept, ठीक है। So please don't do sarcastic remarks. Sir मेरा एसटी कैटेगरी में 9 वेटिंग है, क्लियर हो सकता? बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, don't worry. Rajan, Rajanti Meena madam, आपका 9 वेटिंग है, ये आपके कैसे एनालाइज किया प्लीज़ बताएं। बिल्कुल गुड क्वेश्चन, आपको बताना चाहिए। tgt साइंस 200 rank OBC category second list में चांस हो सकते हैं क्या? अमोल मदाने जी आपके चांस बहुत थोड़े से कम हैं, बट आप जो है इसी पे मत रहिए, आप दूसरी तैयारी भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी kvs की वैकेंसीज आने वाली है, dsssb का यदि आपने अप्लाई किया है तो उसका एग्ज़ाम दीजिए।
ठीक है सर, आपने हिंदी का विश्लेषण सटीक नहीं किया है, ओबीसी की मेरिट कहाँ तक जा सकती। अभी संगीता राज जी, अभी भी आपको हिंदी का विश्लेषण ठीक नहीं लगा, इसीलिए मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कर दिया कि ओबीसी कैटेगरी की कितनी रैंक तक आप लोगों की वेटिंग जाएगी और कितने चांसेस ऑफ सिलेक्शन होंगे। ठीक है, बहुत सारे लोगों ने लिखा है यहाँ पे अरविंद सिंह राठौर जी फर्जी वीडियो है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को यहाँ पर कंपेल नहीं कर रहा हूँ कि ये फर्जी वीडियो है कि सही वीडियो है। अगर आपको अच्छा लगता है तो देखिए, मैं आपको यहाँ पर कंपेल तो नहीं कर रहा हूँ कि नहीं मैं बहुत अच्छा वीडियो बना रहा हूँ, आप मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को देखिए आके, आपसे तो मैं रिक्वेस्ट नहीं कर रहा हूँ। It's an open platform, everyone can watch and see and give their remarks and sarcastic remarks like you people. ठीक है, तो इससे मैं डिसअपॉइंट नहीं होने वाला हूँ। अगर सौ में से निन्यानवे लोगों ने मेरी तारीफ़ की है तो it's very much beneficial for me and my very beneficial for my health also. ठीक है, मैं आपके एक कमेंट से मैं अपना मोरल डाउन नहीं करूँगा और उन 99 पीपल्स का जिन्होंने मुझे लाइक किया है उनके मैं कंट्रीब्यूशन को कभी बाएँ नहीं जाने दूँगा। ठीक है, किसी के पास इतना टाइम नहीं। चलिए, thank you वनवेश ji, thank you so much. Sir librarian का इंटरव्यू हुआ ही नहीं था, सिर्फ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सीबीटी पे बेस पे ही होगा, मेरिट सो प्लीज़ करेक्ट। देखिए, आप लोगों का जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हुआ था वह जो है आपके सीबीटी मार्क्स के ही ऊपर डिपेंड करेगा, बट डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के भी मार्क्स हैं, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन और बीएड का भी है, कुछ है ऐसा, उसका मैं क्लियर मैं पिक्चर बता समझ के मैं बताऊंगा आपको इसके लिए। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, so thanks for watching, have a nice day.